करोनकाल में सबसे ज़्यादा और मुश्किल चीज वैक्सिन लगाना है ये बात सोलन में साबित हो रही है ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि पहले तो वैक्सिन की कमी थी अब जब वैक्सिन आ गई है तो अब युवांग की रिजिस्ट्रेशन नहीं हो पा रही है जिनकी र हुड़ना भी अब मुश्किल है जिसके लिए खास तोर पर 18 से 44 आयूवर के नागरिकों को खासी परिशानी हो रही है अब ऐसे में कुछ युवांग का उत्साह दम तोड़ता नजरा रहा है यही वज़ा है कि सही सुचना के आभाब में वैक्सिन लगाने के लिए कम बताया वह नहरी हल्प सेंटर में वैक्सिन लगवाने का था उन्होने इस केंदर की तलाज किए तो वे नहरी पहुंचे तो वहां वैक्सिन नहीं लग रही थी। उसको लेकर उन्होंने कई लोगों से पूछा तो पता चला कि वो केंदर बढ़ोग पंचायत घर में बनाया गया है तब जाकर वे यहां पहुंचे हैं उन्होंने बताया कि वे कई किलोमिटर का सफर वह पैसा और समय दोनों गवांकर यहां पहुंचे हैं इसलिए वे परशा करने तो इनका नेरी इनों में मेंशन किया है कि यहां पोश्लॉट कोविषील का इंजेक्शन लगे गा तो वह प्रॉपर एड्रेस पता नहीं लग रहा है लोगों को अधिक्क्ट आई सर नेरी यह जो है नेरी असल में सुल्तानपूर में नेरी स्टेशन जो बताया गया है पर वहां पर COVID-Shield का इंजेक्शन नहीं लग रहा है, जो लग रहा है वो इनका पंचायत भावन में लग रहा है, इतर बड़ो पंचायत में और जो अड्रेस में में मैंशन किया है, वो नेरी लिखा गया है, तो पहले भी आप वहां पर भी जा किया है, जी मैं पिसले कल वही सेशन कराया था नेरी के लिए, तो ये हम साथ मेरे और भी चार फ्रेंट्स हैं, उस सभी का हमारा टिकर करन जहां बता गया था, तो हम जब आगज़ेक्शन नहीं पोचे तो यहां पर कोई आज़र्स हाई नहीं, सरकार ने कोई प्राइड़ी नहीं किया हमारे लिए, हम है चलो कोई भी है, कोई भी वक्सिनेशन लगाता, सारे लोग बरशान है इस चीज के लिए, सरकार को सोचना कि यह ना कि हर बंदा बर कर रहा है, कोई काम छोड़ गया है